हाई गैस आज हम व्याकरंड का फर्स्ट वीडियो लेक्षर स्टार्ट करने जा रहें तो व्याकरंड में जैसे कि क्लास 11 और टरल्थ आई एस्टी बोर्ट की बात की जाए तो इसमें मेंली जो कोईस्टन पुट अफ होते हैं व्याकरंड से वो व्याकरंड का जो portion होता है वो section नहीं होता है at least 40 marks का होता है तो इस 40 marks में हमें जो cover करना रहता है तो 5 marks का विलूम सब्द रहता है दें 5 marks के मुहावरे रहते हैं इन सब से रहते हैं तो हमारे लिए important यह है कि हम यह सब चीज़े अच्छे से cover करने इस सब चीज़े हैं हमारे लिए important है कि 3-4 topic है रहते हैं जो mainly 40 marks cover करती है तो हमें वो 3-4 topic लेकर अच्छे से practice कर लेना चाहिए तो पहला है प्रवेस मतलब इसका विलूम क्यों होता है निकास परमार्थ स्वार्थ अगला है पच्छ पाति मतलब निस्पच पसंद नापसंद प्रशारण मतलब संकुचन फिर प्रफुल मतलब मलान प्रगति मतलब प्रगति मन फिर देखे प्रतिग मन फिर देखे प्रगति का क्यों होता है प्रतिग मन फिर पक्का मतलब कच्चा फिर अगला है परोग्च मतलब प्रत्यज फिर अपरोच आप लोग आसानी से कोई भी चूस कर सकते हैं फिर प्रोथ साहित का विलोम क्या होता है हतोथ साहित होता है क्या होता है हतोथ साहित किसका प्रतोथ साहित का फिर प्रधान मतलब गौर फिर कि प्रशेंशा करने का मतलब किसी की बढ़ाई करना निंदा मतलब किसी की बेज़िती करना फिर उसके बाद प्रत्य मतलब पहले अप्रत्य मतलब पीछे प्रभू मतलब भृत पवित्र आपवित्र फिर पूरो गामी मतलब परिमीत मतलब इसका क्यों होता है परिमीत का परि प्रोशित उसका मतलब अपोशित प्रत्यक मतलब संयूक्त पारितोश मतलब दंड परा मतलब अपरा पे मतलब अपे पूरा का होता है अधूरा इनकंपलीट पैना मतलब भोथरा फिर उसके बाद पूरवर्ती मतलब परवर्ती उसके बाद परिहारे परिहार का आप लोग पोजिट कर सकते हैं अपरिहारे पट्टू मतलब अपट्टू पतन उत्तान पतन उत्तान का क्यों होता है पतन फिर इसके बाद परिस्कत मतलब अपरिस्कत फिर इसके बाद पार्थि मतलब अपार्थि पाक ना पाक फिर अगला है पाप मतलब पुन्य, फिर प्रगलब मतलब आप्रगलब, फिर प्रतिष्टा, फिर आप्रतिष्टा, प्राय मतलब वहुधा, उसके वाद प्रीती मतलब देश, प्राण मतलब आप्रोण, फिर प्रतिपन मतलब आप्रतिपन, प्रकृतिक, फिर उसको आप्रक पात्र,प्राचिन, adunkt , हृओ पावन well Francisco . संघ होगा स्थेंक्स वार्ची वीडियो बेटे नेक्स्ट वीडियो this